हेलो दोस्तों, आप सभी लोगों का CSA biology concept YouTube channel में स्वागत है। आज हम लोग Ministry of Agriculture and Farmer Welfare Government India में कुछ रिक्रूट Recruitment आई हुई है, उसमें हम बात करेंगे। जैसे कि आपको हम बता दें कि आप यदि vacancy से संबंधित नोटिफिकेशन या agriculture के कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की जो वीडियो हैं या फिर उससे संबंधित जो लेक्चर हैं उनको देखना चाहते हैं और ऐसे नोटिफिकेशंस या कुछ इन्फॉर्मेशन चाहते हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और वीडियो को लाइक लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। चलिए देख लेते हैं। ऐसा है जैसे कि आप देखते होंगे agriculture की vacancy आती रहती है, लेकिन कभी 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 होता है कि हमें कुछ जानकारी नहीं मिल पाती है, vacancy सरकारी रिजल्ट पे नहीं आती हैं तो वो vacancy छूट जाती हैं। तो इसलिए आप यदि चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे तो आपको ही इससे बेनिफिट रहेगा। चलिए देख लेते हैं। तो Government of India Ministry of Agriculture and Farmer Welfare में vacancy आई हुई है STO की, Senior technical officer STO and technical officer. देख लेते हैं, senior technical officer and technical officer ये vacancy आई हुई है। कहाँ पे आई है? Directorate of Plant Protection Quarantine and Storage Faridabad के लिए। इसमें आपका जो ज्वाइनिंग है या सिलेक्शन है, जो सिलेक्शन है तो आपका इंटरव्यू के बेसिस पे मिलेगा। जो इंटरव्यू होगा वो ग्यारह तारीख को होगा, तेरह को होगा एंड पंद्रह को होगा, चेन्नई में, कोलकाता में एंड हरियाणा में। क्योंकि एक रीजनल स्टेशन है चेन्नई में, एक रीजनल स्टेशन कोलकाता में है और रीजनल सेंट्रल स्टेशन है इसका फरीदाबाद में है। और इसमें जो क्वालिफिकेशन है वो भी देख लेते हैं। तो ये हैं आपकी Senior technical officer पाँच vacancy एंड इक्कीस vacancy technical officer की हैं। इसमें सीधे आपका इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा और सीधे इंटरव्यू से होगा आपका। और ये जो vacancy हैं अलग-अलग आपका उसमें है इस डिपार्टमेंट में, जैसे कि पैथोलॉजी, इंटोमोलॉजी, केमिस्ट्री, ऐसे डिपार्टमेंट्स में हैं, तो उस हिसाब से इसकी क्वालिफिकेशंस भी हैं। जैसे आप देखेंगे senior technical officer, senior technical officer में आपकी एसेंशियल क्वालिफिकेशन जो है केमिस्ट्री ब्रांच के लिए वो है डॉक्टरल डॉक्टरेट डिग्री होनी चाहिए agriculture केमिस्ट्री में, या डॉक्टरल डिग्री होनी चाहिए आपकी केमिस्ट्री में, या कोई कहाँ से होनी चाहिए, कोई भी रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी हो, इंस्टीट्यूट हो, उससे आपकी डॉक्टरल डिग्री है, पीएचडी है यदि आपकी, तो इसमें आपका केमिस्ट्री ब्रांच में आप इंटरव्यू दे सकते हैं। आप ऐसा मत सोचें कि पीएचडी को बस अलाउ है, STO के लिए पीएचडी है क्वालिफिकेशन एंड TO के लिए अभी हो सकता है उसमें एमएससी है, एमएससी शायद उसकी क्वालिफिकेशन एमएससी है मिनिमम क्वालिफिकेशन देख लेते हैं। जो STO के लिए इंटोमोलॉजी का जो ब्रांच है उसमें आपकी पीएचडी होनी चाहिए इंटोमोलॉजी से या निमेटोलॉजी से, या आपकी पीएचडी होनी चाहिए agriculture से। ऐसे कि इसमें आप देखेंगे डॉक्टरल डिग्री में जैसे agriculture में है स्पेशलाइजेशन है आपका इंटोमो में, निमेटो में, या पीएचडी डिग्री है जूलॉजी से, स्पेशलाइजेशन इंटोमोलॉजी है या निमेटोलॉजी है, तो आप इसमें अलाउ हैं, आप इंटरव्यू दे सकते हैं। जैसे प्लांट पैथोलॉजी की ब्रांच में देख लेते हैं STO के लिए, इसमें पीएचडी होनी चाहिए प्लांट पैथोलॉजी में, या आपकी agriculture में पीएचडी होनी चाहिए, स्पेशलाइजेशन होना चाहिए आपका प्लांट पैथो में, या आपकी बहुत अच्छी बात है कि बॉटनी से भी यदि आपकी डिग्री है पीएचडी और आप प्लांट पैथोलॉजी में आपकी स्पेशलाइजेशन है तो आप भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं। फोर्थ आपका है ब्रांच है वीड साइंस, इसमें आप डाल सकते हैं यदि आपकी पीएचडी है एग्रोनॉमी से या पीएचडी है बॉटनी से, वीड साइंस आपका स्पेशलाइजेशन रहा है तो भी आप इसमें डाल सकते हैं। तो STO का हम देख लिए हैं, इसमें केमिस्ट्री ब्रांच में, इंटोमो में है, प्लांट पैथो में है एंड वीड साइंस में है। इसके बाद आपका है Technical officer. तो जो Technical officer की है ये एसेंशियल इसमें क्वालिफिकेशन जो है केमिस्ट्री ब्रांच के लिए एमएससी डिग्री agriculture केमिस्ट्री में या केमिस्ट्री में, या ऑर्गे इसमें ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में यदि आपका स्पेशलाइजेशन है तो भी आप डाल सकते हैं। तो ये केमिस्ट्री ब्रांच के लिए है। और इंटोमोलॉजी ब्रांच के लिए एमएससी होनी चाहिए आपकी, मतलब पोस्ट ग्रेजुएशन आपकी होनी चाहिए इंटोमोलॉजी से, निमेटोलॉजी से, या तो आपकी एमएससी agriculture से है और इंटोमोलॉजी से स्पेशलाइजेशन है तो भी आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। ये तो एमएससी आपकी जूलॉजी से है, स्पेशलाइजेशन इंटोमोलॉजी में है, निमेटोलॉजी में है, किसी भी यूनिवर्सिटी से, तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। Chemistry branch and entomology branch का हो गया आपका। प्लांट पैथोलॉजी ब्रांच में एमएससी डिग्री प्लांट पैथोलॉजी में हो, या एमएससी डिग्री आपकी agriculture में हो, स्पेशलाइजेशन हो प्लांट पैथोलॉजी में, या एमएससी डिग्री आपकी बॉटनी हो। बहुत अच्छी बात है ये बॉटनी वाले जो बच्चे होते हैं जिनकी एमएससी या पीएचडी होती है तो अधिकतर आपके प्लांट प्रोटेक्शन में अलाउ कर दिए जाते हैं। तो एमएससी डिग्री बॉटनी में है, स्पेशलाइजेशन इन प्लांट पैथोलॉजी, तो आपका वो इंटरव्यू दे सकते हैं TO का, Technical officer का। इसके बाद है आपका वीड साइंस। वीड साइंस आपकी एमएससी agriculture एग्रोनॉमी से हो, या तो एमएससी डिग्री बॉटनी से हो, और weed science as a subject रहा हो, उनके आ, मास्टर जो एकेडमिक सेशन रहा हो, एकेडमिक सब्जेक्ट रहे हों, उसमें एज अ सब्जेक्ट उन्होंने वीड साइंस पढ़ा हो तो वो भी अलाउ हैं। इसका जो सैलरी है, सैलरी देख लेते हैं। Senior technical officer की जो सैलरी है वो आपके STO की तिरपन हज़ार पर मंथ है, और Technical officer की आपकी सैंतीस हज़ार पर मंथ है।
इसके बाद हम आप देख लेते हैं एज लिमिट की। एज लिमिट में आप देख रहे होंगे कि Technical officer के लिए चालीस साल मैक्सिमम मेल कैंडिडेट एंड पैंतालीस साल फीमेल या थर्ड जेंडर ट्रांसजेंडर कैंडिडेट के लिए है। यदि आप Senior technical officer की बात करें तो चालीस साल आपकी रखी गई है मेल के लिए एंड फीमेल के लिए पैंतालीस साल रखी गई है। Maximum age and for technical officer के लिए पैंतीस साल मेल कैंडिडेट एंड चालीस साल फीमेल कैंडिडेट या थर्ड जेंडर के लिए रखी गई है। एस सी एस टी के लिए पाँच ईयर रिलैक्सेशन की बात है इसमें, तो वो भी देख लीजिएगा। अब इसके बाद आपका है, इसमें आप vacancy देख लेते हैं, vacancy का कैसे कितनी है vacancy. तो इसमें vacancy जो है वो ये आपकी ये vacancy है। इसमें STO की vacancy है पाँच, जो कि मैंने बताया है आपको, और जो TO की vacancy है वो है इक्कीस। और इनका जो इंटरव्यू का प्लेस है, प्लेस ऑफ इंटरव्यू, ये आप देख लीजिएगा, ये है, ये regional centre integrated pest management centre Faridabad में, ये चेन्नई में, जो पहले ही बता चुका हूँ, कोलकाता में। और आप जो नोडल ऑफिसर है एंड कॉन्टैक्ट डिटेल है वो आपका ये दिया हुआ है, इसे देख लीजिएगा, मैं pdf डाल दूँगा। ये है आपका। और इसका प्लेस ऑफ पोस्टिंग जो फरीदाबाद में होगा, जिसका चेन्नई में ये है, कोलकाता में है, जहाँ पे इंटरव्यू देंगे वो प्लेस ऑफ पोस्टिंग है। और इसका Application form है, ये Application form है जैसे आपको भरना है और जमा करना है बाई पोस्ट, देख लीजिएगा। तो ये आपका Application form है। Senior technical officer के लिए, Technical officer के लिए, directorate of plant protection quarantine and storage Faridabad. इसमें आपकी डिटेल्स होंगी, ये फॉर्म भर लीजिएगा। और इसमें जो मिनिमम क्वालिफिकेशन है वो मैंने आपको बता दिया कि TO के लिए आपकी एमएससी होनी चाहिए एंड STO के लिए पीएचडी होनी चाहिए। तो ये जो vacancy है वो ministry of agriculture and farmer welfare जो है आपका गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का, उसमें notification निकाला गया था। और इसकी जो आपकी डेट्स हैं इंटरव्यू की वो आपने देख लिया। और यदि इसी तरह की आप जानकारी चाहते हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thank you.